दोस्तों, क्या आपका pan card गुम गया है या टूट गया या चोरी हो गया है? कल यार मैं ट्रेन से जा रहा था तो मेरा पर्स चोरी हो गया, बहुत ही बुरा हुआ। उसमें मेरे बहुत सारे डॉक्यूमेंट थे, मेरा आधार कार्ड था, कुछ पैसे थे और मेरा pan card भी था। क्या ही कर सकता है यार, बस चोरी तो हो गया। तो अब मेरे को ज़रूरत था pan card का, बैंक में काम भी था उसका, तो सोचा यार क्यों ना दोबारा से मंगाया जाए pan card. तो कैसे उसको reprint करते हैं आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा, क्योंकि मेरे साथ हुआ है वो किसी के साथ बस ना हो। बस मेरे को यही भगवान से रिक्वेस्ट है कि मेरे साथ जो हुआ है वो किसी के साथ ना हो। ऐसे में क्या होता है तो, तो अगर आपका कोई मेन डॉक्यूमेंट चोरी हो जाता है या गुम जाता है तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगता है। कुछ काम ऐसे होते हैं जो उसके बिना नहीं होते और अटक जाते हैं। बैंक में दोस्तों आपको जब वेरिफिकेशन कराने जाओगे तो आपको ओरिजिनल pan card नहीं लगता है, तो वही मेरे को वेरिफिकेशन में फंस गया मेरा pan card. तो उसी के लिए reprint kaise करते हैं आज इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली बताने वाला। तो चलिए चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पर और करते हैं reprint अपना pan card. तो यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है गूगल सर्च में reprint pan card. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, एक तो N S D L, एक यू टी आई। अब इसमें दिक्कत यह है दोस्तों कि आप जहाँ पर pan card बनवाए होंगे अगर उसके पास जाएंगे तो वो आपका reprint करके अप्लाई कर देगा, मगर उसका आपको चार्ज देना पड़ जाएगा, ठीक। और अगर आप खुद से करते हैं तो उसका आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, बस जो उसमें आपका जो चार्ज कटेगा उसके अंदर वो लगेगा। और बाकी और अगर कहीं से आप reprint करवाते हैं, उसे मंगवाते हैं तो डेफिनेटली वो पचास से सौ रुपया एक्स्ट्रा उसमें जोड़ लेगा, जो उसका चार्ज कटेगा उसमें, और तुम आपसे वो ले लेगा। मगर यहाँ पर आप अगर आपको पता है कि आपने N S D L से pan card बनवाया या फिर यू टी आई से, तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। हमने यू टी आई से बनवाया था तो हम यू टी आई से पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, reprint pan card और रीजनरेट pan card reprint request. और यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों ऊपर लिख के भी आ रहा है, to avail the facility the application need to apply and pay making you online fee payment fifty rupees. आपको पचास रुपये देने पड़ेंगे जब आप reprint pan card करवाएंगे तो। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे reprint पर और यहाँ पर आपको पहले pan card नंबर डालना है अपना, फिर आधार कार्ड नंबर, फिर यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ, फिर यहाँ पर आपको जी एस टी नंबर अगर है तो, और फिर यहाँ पर आपको कैप्चा डालना है, फिर सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो हम डालते हैं फटाफट। सारी जानकारी भरने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। एक बार क्रॉस चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि आपने pan card नंबर सही भरा है, आधार कार्ड नंबर सही भरा है, डेट ऑफ बर्थ सही भरा है और कैप्चा भी सही भरा है। वो क्रॉस चेक करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है।
फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर प्लीज़ वेरीफाई your contact details, तो यहाँ पर देख सकते हो आपका जो भी इन्फॉर्मेशन होगी यहाँ पर होगा, बस बीच के जो पार्ट होंगे वो स्टार बन जाएंगे, क्योंकि आपको वैसे भी पता होगा कि आपने कौन कौन से डिटेल दिए होंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा pan card का लास्ट थ्री डिजिट है, यह हमारा मोबाइल नंबर का थ्री डिजिट है, और ये हमारा एड्रेस का है, और ये हमारा स्टेट का है, और ये हमारा पिन कोड है। ये सब क्रॉस चेक करने के बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है। फिर यहाँ पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर आपको गेट ओ टी पर क्लिक कर देना है। ओ टी पी में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ गया, O T P is send your mobile number. तो हमारे मोबाइल नंबर पर ओ टी पी भेज देगा, तो आपको यहाँ पर इंटर ओ टी पी डालना है। ओ टी पी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं pan card repayment, mobile number और ईमेल एड्रेस अगर आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हैं, अदरवाइज नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं डाल सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको टिक कर देना है और यहाँ पर कंफर्म पेमेंट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ चुका है। आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, अदर डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं। यहाँ पर पांच इंटर बैंकिंग दिए गए हैं और यहाँ से आप अगर और भी बैंक सेलेक्ट करना चाहते हो वो कर सकते हैं यहाँ से। और यहाँ पर वॉलेट से कर सकते हैं, यहाँ पर क्यू आर से भी कर सकते हैं और यहाँ से यू पी आई से भी कर सकते हैं। तो हम यू पी आई से पेमेंट करने वाले हैं। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे मेक पेमेंट। तो यहाँ पर हमको अपना यू पी आई डालना होगा। फिर यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है, या फिर आप ये क्यू आर भी स्कैन कर सकते हैं। तो यहाँ पर पाँच मिनट का टाइम है, हमारे पेटीएम पर ऑप्शन आ चुका है पेमेंट करने के लिए पचास रुपये। तो हम यहाँ पर पे पर क्लिक करेंगे अपने मोबाइल में और यहाँ पर इस तरह से हम पेमेंट कर देंगे। तो यहाँ पर हमने स्क्रीन पर लगा दिया, देख सकते हो हमने पचास रुपये का पेमेंट यहाँ से कर दिया है। देख सकते रिडायरेक्ट हो गया वापस से उसी में, ये देख सकते हो। तो यहाँ पर हमारा डाउनलोड रिसिप्ट, यहाँ से हम डाउनलोड रिसिप्ट कर सकते हैं कि हमने पे वो पेमेंट वेमेंट सब कर दिया वो चीज़ का, ये रिसिप्ट है। तो यहाँ पर हम डाउनलोड पर क्लिक करके रिसिप्ट भी डाउनलोड कर लिए हैं। ओपन करके भी आपको दिखा देते हैं रिसिप्ट। ये देख सकते हो कुछ इस तरह से है।
तो बस दोस्तों यही प्रोसेस था। अगर हमारा pan card कहीं गुम हो जाता है या खो जाता है या फिर टूट जाता है इस वजह वजह से, तो हम ऐसे ही दोबारा से अपने पैन ओरिजिनल pan card को मंगा सकते हैं। ये pan card हमारा पंद्रह से बीस दिन के अंदर घर में वाप आ जाएगा। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा दोस्तों लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो। और आपके मन में जो भी सवाल आ रहा है, डाउट हो रहा है, तो आप हमको comment करके जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे वीडियो देखते रहिए। Thanks for watching दोस्तों, good bye, take care, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।